Atrium का क्या मतलब होता है ये आज के इस वीडियो में सीख लेते हैं। Atrium का मतलब होता है चौक, प्रांगण या परिकोष्ठ। यानी कि आपने देखा होगा जैसे जो घर कई बार पुराने ज़माने के जो घर होते हैं उनमें चारों तरफ घर बना हुआ है, बीच में जो आंगन होता है या चौक होता है उसको Atrium कहा जाता है। हालांकि आजकल घर जो है थोड़े छोटे होते हैं तो बीच में उतना आंगन नहीं बनता, लेकिन जो गांव में कोई पुराना घर देखेंगे आप तो चारों तरफ से घर बना हुआ है या तीन तरफ से घर बना हुआ है, बीच में आंगन है, तो उसको Atrium कहा जाता है। इसी तरीके से किसी भी बिल्डिंग के बीच में जो खुला बड़ा हॉल बना दिया जाता है या किसी कॉम्प्लेक्स में जो हॉल बना दिया जाता है उसको भी Atrium कहा जाता है। यानी जैसे आप ये कहें कि हमारे कार्यालय भवन का प्रांगण प्राकृतिक रोशनी और हरी भरी हरियाली से भरा है, तो आप कह सकते हैं the atrium in our office building is filled with natural light and lush greenery. या अगर आप ये कहना चाहें कि लाइव प्रदर्शन और कार्यक्रमों के लिए आगंतुक अक्सर शॉपिंग मॉल के प्रांगण में इकट्ठा होते हैं, तो आप कह सकते हैं visitors often gather in shopping malls atrium for live performances and events.
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।